आज हम शेयर करने वाले हैं आप लोगों के साथ हरी मटर का अचार। ये बिल्कुल डिफरेंट और यूनिक रेसिपी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है ये अचार और इसको बनाना भी उतना ही आसान। अब आप इसकी रंगत देखिए, बहुत ही बढ़िया लाजवाब टेम्पटिंग अचार बनकर तैयार हुआ है। ये मटर का अचार खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आप इसे कुछ ही हफ्तों में चट कर जाओगे। इसको ज़्यादा मात्रा में बनाकर रख लीजिए, मटर सस्ती आ रही है और ढेर सारा बनाकर इसे साल दो साल रखकर एंजॉय कीजिए, ख़राब नहीं होता ये अचार। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है उमा रावत और स्वागत है आपका foodzlife में। आइए अचार बनाना शुरू करते हैं। दो कप छिली हुई मटर ले लेंगे और मटर को सबसे पहले हम ब्लांच करेंगे। ब्लांच करने के लिए एक पैन में हम दो ग्लास पानी गर्म करेंगे। अचार बनने के बाद मटर का कलर एकदम हरा रहे, इसके लिए हम इस पानी में चीनी ऐड करेंगे, लगभग एक छोटा चम्मच। इससे स्वाद भी बेहतरीन होगा मटर का और इनकी रंगत भी बरकरार रहेगी। पानी में चीनी को घुलने देंगे, एक उबाल आने देंगे। पानी के अंदर उबाल आ चुका है, अब इसके अंदर हम मटर शामिल कर लेंगे और आंच को तेज़ रखेंगे। अब इस मटर को इस उबलते पानी के अंदर दो मिनट के लिए रखेंगे, जब तक कि ये मटर ऊपर सतह पर ना आ जाए। थोड़ी देर बाद ही आप नोटिस करेंगे कि मटर सतह पर आ चुकी है। लगभग दो मिनट लगा है, मटर हल्की सी कुक हो चुकी है, पक चुकी है। अब इस मटर को इस गर्म पानी से बाहर निकाल लेंगे एक ठंडे पानी की बोल में। ठंडे पानी में मटर डालने से इसकी कुकिंग रुक जाएगी और इसका कलर एकदम ऐसे ही वाइब्रेंट ग्रीन दिखेगा। मटर को ब्लांच करने के पीछे सिर्फ दो तीन रीज़न है। पहला, हल्की सी मटर कुक हो जाएगी और अचार को मैच्योर करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा। दूसरा, इसका कलर एकदम वाइब्रेंट ग्रीन रहे और तीसरा, इसका टेस्ट अच्छा हो सके। तो अब इस गर्म मटर को हम इस ठंडे पानी के बोल में रखेंगे। पानी हमने एकदम चिल्ड लिया है, आप इसके अंदर आइस क्यूब्स भी ऐड कर सकते हो। थोड़ी देर बाद मटर का टेम्परेचर डाउन हो जाएगा। अब ये मटर हम इस ठंडे पानी से बाहर निकाल लेंगे एक प्लेट के अंदर और उसके बाद इन्हें हम या तो धूप पे सुखा लेंगे थोड़ी देर के लिए, जब तक कि इनके ऊपर का मॉइस्चर ना ख़त्म हो जाए, या फिर आप इन्हें पंखे की हवा में भी सुखा सकते हैं, या फिर किचन टॉवल पेपर या फिर सूती कपड़े में पोंछ भी सकते हैं। बस इनके ऊपर का मॉइस्चर हमें सुखा लेना है ताकि अचार के अंदर पानी ना जाए। तो इसे हम सूखने के लिए रख देते हैं, तब तक इनमें जाने वाले हम अचार के मसाले देख लेते हैं। अचार के मसालों में जाएगा एक बड़ा चम्मच साबुत धनिया, एक छोटी चम्मच साबुत जीरा ऐड करेंगे, आधी छोटी चम्मच के करीब साबुत अजवाइन ऐड कर लेंगे, एक बड़ी चम्मच साबुत सौंफ, एक छोटी चम्मच के करीब मेथी दाना और एक छोटी चम्मच साबुत काली मिर्च यानी कि ब्लैक पेपर कॉर्न। इसके अंदर हम तीखे के अनुसार छः से सात साबुत लाल मिर्च ऐड करेंगे। आप पाउडर भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ये है राई दाल, इसका हम दो बड़े चम्मच ऐड करेंगे। आप पीली या काली राई को भी पीस कर इस्तेमाल में ले सकते हैं। अब राई दाल के अलावा हम बाकी के सभी मसालों को हल्की आंच पर भून लेंगे। मसालों को भून लेने से इसमें से खुशबू आएगी, सौंधापन सा आता है मसालों में, जिससे हमारा अचार बहुत टेस्टी बनता है। और दूसरा रीज़न है मसालों को भूनने का कि अचार हमारा जल्दी ख़राब नहीं होता। मसाले हल्की आंच पर हमने ऐसे भून कर तैयार कर लिए हैं, इनका कलर चेंज हो चुका है और बहुत ही अच्छी से खुशबू आ रही है। अब मसालों को ठंडा कर लेंगे, उसके बाद इन्हें हम दरदरा पीस लेंगे। हमारे मसाले भी पीस कर तैयार हैं, इनका टेक्सचर हमने थोड़ा सा मोटा मोटा ही रखा है।
अब सेम पैन लेंगे और इसके अंदर हम एक बड़ा कप सरसों का तेल यानी कि मस्टर्ड ऑयल गरम करेंगे। सरसों का तेल धुआं उठने तक गर्म करेंगे। तेल गर्म करके ठंडा करके ही इस्तेमाल में लेंगे। तेल को गर्म करने के दो तीन रीज़न है। पहली बात तो इसके अंदर एक कच्चा और तीखा फ्लेवर होता है, इसे निकालने के लिए हम इस तेल को गर्म करते हैं। और दूसरा, अचार जल्दी से मैच्योर हो जाता है, खाने के लिए ये अचार जल्दी रेडी हो जाता है अगर इसके अंदर कच्चापन नहीं होगा। तो यहाँ पर धुआं उठने लगा है तेल के अंदर और इसे अब हम हल्का सा ठंडा करेंगे। उसके बाद इसमें हम कुछ चीज़ें ऐड करेंगे जिससे ये तेल फ्लेवरफुल हो जाए। तो इस तेल के अंदर हम कलौंजी ऐड करेंगे, एक चौथाई छोटा चम्मच कलौंजी यानी कि निजला सीड्स, ये टोटली ऑप्शनल है, नहीं चाहिए तो मत ऐड कीजिएगा। थोड़े से मेथी दाना यानी कि एक चौथाई छोटा चम्मच और एक चौथाई छोटा चम्मच साबुत सौंफ ऐड करेंगे। अब इस तेल को पूरी तरीके से ठंडा होने देंगे। इधर हमारे मटर सूख कर तैयार हैं। इन्हें हमने बस आधे से एक घंटे सुखाया है फ़ैन के नीचे और इनके ऊपर बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है, पानी नहीं है। अगर थोड़ा बहुत मॉइस्चर लगता है तो आप इसे टिश्यू पेपर से हल्का सा टैप टैप करके सुखा सकते हैं, पोंछ सकते हैं। अब इस मटर के अंदर हम अचार के सभी मसाले मिलाएंगे। दोस्तों, हमने ये अचार बनाने के लिए फली वाली मटर का इस्तेमाल किया है, क्योंकि इस समय मटर सस्ती है और आप बहुत सारी मटर लेकर अचार बनाकर सालों साल रखकर एंजॉय कर सकते हैं, अचार ख़राब नहीं होता। बट अगर आपके पास फली वाली मटर नहीं है, सीज़न नहीं है, तो आप फ्रोज़न मटर लीजिए और ये अचार फ्रोज़न मटर से भी बनाया जा सकता है। फाइनली अचार में हम सारे मसाले मिला लेते हैं। तो सबसे पहले हम इसके अंदर डेढ़ बड़े चम्मच नमक मिला लेंगे, एक छोटा चम्मच काला नमक ऐड करेंगे, इससे टेस्ट बहुत अच्छा आता है। अचार के अंदर रंगत अच्छी आए, कलर अच्छा आए, इसके लिए एक बड़ा चम्मच भर के कश्मीरी लाल मिर्च मिलाएंगे। आधी छोटी चम्मच के करीब हल्दी पाउडर ऐड करेंगे और अब इसके अंदर अचार के तैयार मसाले और एक चौथाई छोटा चम्मच हींग ऐड कर लेंगे। अगर आपके पास साबुत वाली हींग है तो उसे थोड़ा सा पीस लीजिए, उसके बाद उसे नींबू के रस में घोलकर ऐड कर सकते हैं। दो बड़े चम्मच राई दाल ऐड कर लेंगे। इसे आप पीस कर भी ऐड कर सकते हैं या फिर काली राई भी ऐड कर सकते हैं। एक छोटा चम्मच ड्राई मैंगो पाउडर यानी कि आमचूर पाउडर या पीसी खटाई ऐड करेंगे। इसके स्थान पर आप नींबू का रस भी ऐड कर सकते हैं। अब सरसों का तेल ऐड करेंगे जो हमने गर्म किया था और ठंडा हो चुका है। ये ठंडा करके ही ऐड करेंगे अचार के अंदर, थोड़ा सा मिक्स करेंगे। उसके बाद अचार की शेल्फ लाइफ लंबी हो यानी कि आपका अचार लंबे टाइम तक ख़राब ना हो और आप इसे एंजॉय कर सकें, इसके लिए आप इसके अंदर वाइट विनेगर ऐड करेंगे। ये है सफ़ेद सिरका, इसे हमने घर पे तैयार किया है बहुत ही कम पैसे में। अगर आपको इसकी रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट कीजिए, हम आपको इसका लिंक प्रोवाइड करेंगे। और यहाँ पर बचा हुआ तेल भी इसके अंदर ऐड कर लेंगे। अगर आप गन्ने के रस से सिरका बनाना चाहते हैं तो हमें बताइए, हम आपको उसका लिंक भी प्रोवाइड कर देंगे। और अगर इस अचार के अंदर आप कोई अन्य सिरका ऐड करना चाहते हैं जैसे कि एप्पल साइडर या फिर गन्ने का सिरका या जामुन का सिरका, तो आप ज़रूर ऐड कर सकते हैं। तो अगर हम खाते हैं थोड़ी मात्रा में विनेगर रोज़ तो हम हेल्दी रहेंगे, ये हमारे हेल्थ के पर्पज़ से बहुत अच्छा रहता है। तो आप अचार के माध्यम से विनेगर अपने डाइट में शामिल कर सकते हैं। दोस्तों, ये अचार हमारा बनकर रेडी है फ़िलहाल, बट इसे हम एक दिन के लिए यूं ही ढककर रख देंगे इसी बोल के अंदर। उसके बाद हम इसे बॉटल करेंगे। आप चाहो तो इसे तुरंत बॉटल करके धूप पे रख सकते हो, बट हम इसे आपको दिखाना चाहते हैं कि इसके मसाले फूलने के बाद इसका टेक्सचर कैसा आएगा। तो मिलते हैं नेक्स्ट डे।
नेक्स्ट डे हम देख लेते हैं अचार का टेक्सचर। ये देखिए, तेल सारा ऊपर सतह पर आ चुका है और इसके मसाले हैवी हो चुके हैं, यानी कि फूल चुके हैं और ये नीचे बैठ चुके हैं। अब आप इसकी रंगत देखिए, बहुत ही बढ़िया लाजवाब टेम्पटिंग अचार बनकर तैयार हुआ है। ये मटर का अचार खाने में इतना ज़्यादा टेस्टी बनता है कि आप इसे कुछ ही हफ्तों में चट कर जाओगे। इसको ज़्यादा मात्रा में बनाकर रख लीजिए, मटर सस्ती आ रही है और ढेर सारा बनाकर इसे साल दो साल रखकर एंजॉय कीजिए, ख़राब नहीं होता ये अचार। और अब इस अचार को बॉटल कैसे करेंगे? ये अचार लंबे टाइम तक सुरक्षित रहे, ख़राब ना हो, इसके लिए हम इसे कांच के जार में शिफ्ट करेंगे। यदि आपका अचार भी लंबे समय तक टिकता नहीं है या उसमें फंगस लग जाती है, फफूंद लग जाती है, तो हमेशा आप चीनी मिट्टी का जार या फिर ग्लास जार, कांच का जार लीजिए, उसे अच्छे से धोइए, सुखाइए कड़क धूप में, उसके बाद ही उसमें अचार स्टोर कीजिए। और अचार के अंदर हमेशा सूखे चम्मच, बर्तन और सूखे हाथ का इस्तेमाल कीजिए। अचार के अंदर इतना तेल ऐड कीजिए कि अचार तेल में डूबा रहे। दोस्तों, अगर आप ऐसे अचार रखेंगे ना तो गारंटी है कि आपका अचार चार से पाँच साल तक भी ख़राब नहीं होगा। आप देख सकते हो स्क्रीन पे इसके ऊपर तेल और मसालों की एक परत है। इस तरीके से आपने अचार को रखना है, इसमें ना ही फंगस लगेगी और ना ही आपका अचार लॉन्ग टाइम के लिए ख़राब होगा और यूं ही टेस्ट इसका बरकरार बना रहेगा। अचार की शेल्फ लाइफ बढ़ाने के लिए और इसका टेस्ट अच्छा करने के लिए इसे धूप पे रखना बहुत ज़रूरी है। अगर धूप नहीं आती है तो रूम टेम्परेचर पे एक हफ्ते डेढ़ हफ्ते तक रखिए, उसके बाद इसे एंजॉय कीजिए। इसके अंदर जब धूप लग जाएगी तो इसके मसाले सॉफ्ट हो जाएंगे, फूल जाएगा ये मसाला, जिससे ये खाने में और ज़्यादा टेस्टी लगेगा और ये लॉन्ग टाइम तक टिका रहेगा, ख़राब भी नहीं होगा। इस अचार की बॉटल को धूप पे रखने से पहले इसके मुंह पर एक कॉटन का कपड़ा ज़रूर बांधिएगा, उसके बाद ढक्कन लगाइएगा। दोस्तों, ये थी हमारे हरे मटर के अचार की एक अलग यूनिक रेसिपी। कैसी लगी आपको ये रेसिपी हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो एक लाइक ज़रूर दीजिएगा और शेयर कीजिएगा इसे दोस्तों के साथ। अगर आपको इसकी मिक्स रेसिपी चाहिए तो हमें कमेंट कीजिएगा। अगर आपको गाजर, मूली, गोभी, मिर्च का अचार देखना है या नींबू का अचार देखना है खट्टा मीठा, तो हमें कमेंट कीजिए। Thank you for watching, have a great day.